हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में बताऊंगा किस तरीके से आप Twitter account kaise banaye, x Twitter account kaise banaye, how to create Twitter account. तो twitter में अकाउंट को बनाने के लिए आपको सबसे पहले गूगल प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है twitter. जिसे आप twitter को सर्च करोगे यहाँ पे आपको twitter का ऑफिशियल ऐप आ जाएगा। इसका नाम अभी एक्स हो चुका है, तो इसको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल कर देने के बाद आपको ओपन पे क्लिक करना है। जिसे आप ओपन पे क्लिक करोगे आपका twitter का ऑफिशियल ऐप ओपन हो जाएगा। twitter पे न्यू अकाउंट को create करने के लिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आता है create अकाउंट, तो आपको create अकाउंट पे क्लिक करना है। जिसे आप create अकाउंट पे क्लिक करोगे पेज लोड होगा, कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, create your account. तो twitter में न्यू अकाउंट को बनाने के लिए आपको सबसे पहले अपना नेम एंटर कर लेना है। नेम अपना दे सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे मैं अपना नेम दे देता हूँ। नेम को एंटर कर देने के बाद यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर वाला ऑप्शन आ जाता है। तो अगर आप चाहें तो अपना अकाउंट को ईमेल से create कर सकते हो। तो ईमेल से create करने के लिए यहाँ पे एक ऑप्शन आता है यूज़ ईमेल इंस्टेड, तो आपको यूज़ ईमेल इंस्टेड पे क्लिक करना है। इसे आप यूज़ ईमेल इंस्टेड पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको ईमेल एंटर करने वाला ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे अपना जीमेल आईडी को एंटर कर लेना है। तो मैं यहाँ पे अपना जीमेल आईडी को एंटर कर लेता हूँ। जीमेल को एंटर कर देने के बाद यहाँ पे आपको टिक वाला ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। अगर ये टिक वाला ऑप्शन आता है तो आपका जीमेल न्यू है, ठीक है। अगर आपको यहाँ पे क्रॉस वाला ऑप्शन आ जाएगा तो समझ जाना कि ऑलरेडी उस जीमेल से आईडी create है एक्स पे। तो यहाँ पे आपको जीमेल एंटर कर देना है। जीमेल एंटर कर देने के बाद यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ सेट करना है। जिसे आप डेट ऑफ बर्थ वाले ऑप्शन पे क्लिक करो, यहाँ पे आपको नीचे की तरफ डेट ऑफ बर्थ सेट करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको सेट कर लेना है, ठीक है। सबसे पहले आपको मंथ सेट करना है, जैसे कि मेरा मंथ है फेब्रुअरी, तो मैं यहाँ पे फेब्रुअरी सेट कर लिया। Then आपको डेट सेट करना है, ठीक है। तो मेरा डेट है 10, तो मैं यहाँ पे 10 सेट कर लेता हूँ, 10। Then आपको अपना ईयर सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो मेरा ईयर है 2002, तो मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ 2002। तो यहाँ पे आप कोई भी डेट ऑफ बर्थ दे सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि रियल देना है। और आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो 18+ होना चाहिए। डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कर देने के बाद यहाँ पे आपका डेट ऑफ बर्थ शो कर जाएगा। Then आपको क्या करना है, यहाँ पे एक ऑप्शन होता है नेक्स्ट, तो आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जिसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे पेज लोड होगा, आपको थोड़ा सा वेट करना है। Then कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा ऑन your account. तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है we need to make sure that you are a real person, authenticate. तो आपको ऑथेंटिकेट पे क्लिक करना है। जिसे आप ऑथेंटिकेट पे क्लिक करोगे पेज लोड होगा, यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा X, use the arrow to find the jigsaw puzzle that is missing the puzzle piece shown on the left, 1 of 10। तो यहाँ पे आपको 10 पजल सॉल्व करना है, तब जाकर आपका Twitter account create होगा। तो यहाँ से आप पजल को देख के सॉल्व कर सकते हो, तो ठीक है। तो यहाँ पे आपको पजल चेंज कर सकते हो।
तो यहाँ से आप चेंज करके सेट कर सकते हो। लेकिन दोस्तों आपको कुछ समझ में नहीं आता है तो आपको क्या करना है, यहाँ से एक ऑप्शन मिलता है रीस्टार्ट, तो आपको रीस्टार्ट पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता है तो जिसे आप रीस्टार्ट पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको लोडिंग वाला ऑप्शन आ जाएगा, ऑथेंटिकेट your account, तो आपको फिर से ऑथेंटिकेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जिसे आप ऑथेंटिकेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको फिर से न्यू पजल आ जाएगा। अगर आपको समझ में आता है तो यहाँ पे आप सेट कर सकते हो। लेकिन दोस्तों आपको कुछ भी समझ में नहीं आता तो आपको क्या करना है, twitter को क्लोज कर देना है, twitter से बाहर आ जाना है। twitter से बाहर आ जाने के बाद आपको क्या करना है, फिर से twitter के ऑफिशियल ऐप को ओपन करना है। जिसे आप twitter के ऑफिशियल ऐप को ओपन करते हो कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है, X see what's happening in the world right now. तो twitter पे न्यू अकाउंट को create करने के लिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन होता है कंटिन्यू विथ गूगल, तो आपको कंटिन्यू विथ गूगल पे क्लिक करना है। जिससे आप कंटिन्यू विथ गूगल पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपका सभी जीमेल आईडी यहाँ पे शो कर जाएगा। Choose an account to continue to X, तो यहाँ पे आपको एक न्यू जीमेल आईडी को सिलेक्ट कर लेना है। जस्ट डेमो दिखाने के लिए मैं यहाँ पे एक न्यू जीमेल आईडी को सिलेक्ट कर लेता हूँ। न्यू जीमेल आईडी को सिलेक्ट कर देने के बाद ये लोडिंग लेगा। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आ जाएगा व्हाट्स your birthday, तो यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ सेट कर लेना है। This won't be public, और आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो पब्लिक नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ को सेट कर लेना है। तो सेट करने के लिए आपको नीचे की तरफ एक ऑप्शन मिलता है, तो आपको सबसे पहले मंथ सेट करना है, then date set करना है, then year select कर लेना है। तो मैं सबसे पहले अपना मंथ को सेट करता हूँ जो कि फरवरी है, मैं फरवरी सेट कर लेता हूँ। डेट 10 तारीख है, then 2002 है मेरा। डेट ऑफ बर्थ को सेट कर देने के बाद यहाँ पे आपका टिक वाला ऑप्शन आ जाएगा। Then आपको क्या करना है, अकाउंट को create करने के लिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन होता है साइन अप, तो आपको साइन अप पे क्लिक करना है। जिसे आप साइन अप वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे पेज लोड होगा, आपको थोड़ा सा वेट करना है। Then आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा X what should we call you, your user name is unique, you can always change it later. तो यहाँ पे आपको कंपनी की तरफ से एक यूज़र नेम आ जाएगा, तो अगर आप चाहें तो इस यूज़र नेम को रख सकते हो, नहीं तो आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको कुछ सजेस्ट भी किया है यूज़र नेम, तो इनमें से भी रख सकते हो, नहीं तो आप अपने हिसाब से रख सकते हो। तो यूज़र नेम को create करने के लिए आपको इस पर क्लिक करना है। जिसे इस पर क्लिक करो यहाँ पे आपको एडिट वाला ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको यूनिक यूज़र नेम रखना है, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पे 23 ऐड करता हूँ तो ये नहीं ले रहा है, यहाँ पे बता रहा है user name is already has been taken, तो यूज़र नेम किसी ने और ने ले लिया है। तो आपको कुछ नंबर ऐड करना है, सिंबल ऐड कर लेना है। देखिए यहाँ पे मैंने कुछ नंबर ऐड कर लिया और यहाँ पे ठीक है। Then आपको क्या करना है, यहाँ पे आपका टिक वाला ऑप्शन आ जाएगा, ग्रीन टिक, तो समझ जाना कि ये यूज़र नेम आपका यूनिक है। Then आपके सामने एक ऑप्शन आता है नेक्स्ट, तो आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जिसे आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे पेज लोड होगा, आपको थोड़ा सा वेट करना है। Then आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा see who's on X, you decide who to follow, तो यहाँ पे आपको फॉलो करने के लिए बोलेगा। Then आपके सामने एक ऑप्शन होता है कंटिन्यू, तो आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जिसे आप कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे पेज लोड होगा, आपको थोड़ा सा वेट करना है, लोडिंग। Then आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा सजेस्ट फॉलोज, तो यहाँ से आप किसी को फॉलो कर सकते हो, नहीं तो आप नेक्स्ट पे क्लिक कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आ जाएगा X which language do you speak, तो यहाँ पे अपना लैंग्वेज सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे इंग्लिश सिलेक्ट कर लेता हूँ। इंग्लिश को सिलेक्ट कर देने के बाद अगर आप चाहें तो कोई और लैंग्वेज सिलेक्ट कर सकते हो, जैसे कि हिंदी सिलेक्ट कर सकते हो। Then आपके सामने एक ऑप्शन होता है नेक्स्ट, तो आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जिसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे पेज लोड होगा। Then कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, X follow one or more account, तो यहाँ पे आपको एक अकाउंट को फॉलो कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पे फॉलो कर लेता हूँ RVC media. Then आपको क्या करना है, यहाँ पे एक ऑप्शन होता है नेक्स्ट, तो आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जिसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे पेज लोड होगा और आपका जो अकाउंट है सक्सेसफुली create हो जाएगा। यहाँ पे देखते हैं मेरा अकाउंट create हो चुका है। Then यहाँ पे एक ऑप्शन आता है audio and video calls are here, no thanks पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप नो thanks पे क्लिक करोगे आपका अकाउंट सक्सेसफुली create हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो हमारा अकाउंट create हो चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा प्रोफाइल भी यहाँ पे शो कर रहा है। यहाँ पे वन फॉलोइंग शो कर रहा है, मैंने अभी एक को फॉलो किया था। Then आपको क्या करना है, प्रोफाइल पे क्लिक करना है। जैसे आप प्रोफाइल पे क्लिक करोगे यहाँ पे देख सकते हो आपका प्रोफाइल यहाँ पे शो कर जाएगा। अगर आपको कुछ भी चेंजेस करना है तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है एडिट प्रोफाइल, तो आपको एडिट प्रोफाइल पे क्लिक करना है। जैसे आप एडिट प्रोफाइल पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपका नेम चेंज करने वाला ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे आप बायो ऐड कर सकते हो, यहाँ पे आप लोकेशन को ऐड कर सकते हो, वेबसाइट अगर आपके पास है तो उसको भी ऐड कर सकते हो, और यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ को चेंज कर सकते हो या फिर स्विच टू प्रोफेशनल भी कर सकते हो। सो फ्रेंड्स, इसी तरीके से आप twitter पे अकाउंट को बना सकते हो, create कर सकते हो 2024 में। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ को लाइक कीजिएगा, चैनल पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।